नमस्कार दोस्तों, मैं ललित कुमार ठाकुर एक बार फिर हाजिर हूँ आप लोग के सामने कृषि भूगोल के अंतर्गत एक नया टॉपिक के साथ। आज का हमारा विषय है कृषि भूगोल के अध्ययन के उपागम, APPROCHES TO STUDY OF AGRICULTURE GEOGRAPHY, अध्ययन के उपागम। चलिए देखते हैं। सबसे पहले देखते हैं कि आखिरकार उपागम क्या है। अप्रोचेस या अध्ययन के उपागम में आखिरकार उपागम का अर्थ क्या होता है। उपागम कहने से अर्थ होता है किसी पर्टिकुलर स्थान पर पहुँचने के लिए जो भी क्रियाविधि हम अपनाते हैं उसे उपागम कहते हैं। मान लेते हैं हमें ए स्थान से बी स्थान की ओर जाना है और जाने के लिए हमारे पास बहुत सारे रोड हैं। इसमें से कुछ व्यक्ति हो सकता है ये रोड अप्लाई करे, कुछ लोग ये हो सकता है, कुछ लोग तीसरा रूट अप्लाई करें। तो ए स्थान से बी स्थान यानी कि जाने, ए स्थान से बी स्थान जाने की, की जो क्रिया हम अप्लाई करेंगे उसे उपागम कहते हैं। उसी प्रकार कृषि भूगोल के अध्ययन के लिए, कृषि भूगोल के पूर्णतः अध्ययन के लिए बहुत सारे विधि होते हैं। उन विधियों में से हम किस विधि का उपयोग करते हैं उसे हम आज के लेक्चर में देखने का प्रयास करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं कृषि भूगोल के अध्ययन के उपागम। कृषि भूगोल की प्रकृति हमेशा ड्यूलिस्टिक रही या फिर द्वैतवादी रही। कह, द्वैतवादी कहने का मतलब है कि एक ओर हम मानवों का अध्ययन करते हैं, दूसरी ओर साथ ही साथ पर्यावरण का, पर्यावरण का स्थानिक परिप्रेक्ष्य में अध्ययन किया जाता है। ड्यूलिस्टिक कहने का मतलब है कोई दो तत्वों को एक साथ अध्ययन करना जिसे एक दूसरे से कभी हटाया ना जा सके या फिर दूर ना किया जा सके। वैसे ही कृषि भूगोल में एक और मानव होता है और एक दूसरा होता है पर्यावरण। इन दोनों को एक दूसरे से अलग करके नहीं देखा जाता। चलिए बात करते हैं उन्नीस सौ उनहत्तर, नाइनटीन सेवेंटी नाइन में इल्बरी महोदय ने कृषि भूगोल के अंतर्गत दो उपागम का सुझाव दिया या फिर दो उपागम को फेमस किया, जिसमें सबसे पहला है अनुभव, जो अनुभव आधारित था, अनुभवात्मक या आगमनात्मक उपागम। दूसरा है मानवीय या निगमनात्मक उपागम, इंपीरियर और इंडक्टिव मेथड। दूसरा है नॉर्मेटिव और डिडक्टिव मेथड। चलिए देखते हैं कि आखिरकार ये अनुभव आधारित और मानवीय उपागम क्या होता है।
तो तो सबसे पहले देखते हैं अनुभव आश्रित इंपीरियर अप्रोच क्या होता है। इंपीरियर अप्रोच जैसे कि नाम से ही है, ये अनुभव पर आधारित होता है। मतलब यदि हमें किसी क्षेत्र के कृषि प्रणाली का अध्ययन करना है तो हमें स्वयं उपस्थित होकर उसे अनुभव करना होगा और अनुभव के पश्चात हम इंडक्टिव अप्रोच अपनाते हुए हम क्या करेंगे, मॉडल का निर्माण करते हैं। एक सामान्य सा एग्जांपल देता हूँ। मान लेते हैं कि अब हमें कृषि फार्मर्स जो कृषक होते हैं उनकी समस्याओं से अवगत होना है, तो हमारे पास बहुत सारे माध्यम होते हैं। एक ही हम जाके उनसे पूछ लें कि आपको क्या समस्या है। दूसरा हो सकता है कि हम में से कुछ ऐसे व्यक्ति हो जो ये अपनाए कि मैं स्वयं ही वहाँ पे उपस्थित होता हूँ, कुछ एक महीने मैं भी कृषि कार्य करता हूँ, कृषि कार्य करने के पश्चात ये पता चल जाएगा मुझे कि आखिरकार ये फार्मर्स जो कृषक है वो क्या-क्या प्रॉब्लम होता है। तो इसमें दूसरा वाला, यदि आप स्वयं उपस्थित होकर कुछ समय खुद अनुभव लेते हैं उस कृषि कार्य का और उसके पश्चात किसी निष्कर्ष में पहुँचते हैं और एक मॉडल का निर्माण करते हैं, तो इस प्रकार की प्रणाली आता है अनुभव आश्रित या इंपीरियर अप्रोच के अंतर्गत। वही दूसरी ओर होता है नॉर्मेटिव या डिडक्टिव अप्रोच, मानवीय या फिर निगमनात्मक अप्रोच। इसके अंतर्गत हम प्रत्यक्ष रूप से शामिल नहीं होते हैं, इसमें हम प्रत्यक्ष रूप से किसी कार्य में शामिल नहीं होते हैं, जबकि हम पास में खड़े होकर क्या करेंगे, हम ऑब्जर्व करेंगे, निरीक्षण करेंगे, उन्हें देखेंगे कि आखिरकार क्या-क्या प्रॉब्लम हो सकती है। वहाँ जाएंगे, हम अपने स्टडी एरिया पे जाएंगे और ये प्रयास करेंगे जानने का अवलोकन के माध्यम से कि आखिरकार उन्हें क्या-क्या प्रॉब्लम है या फिर जो भी सूचना हो सके हम एकत्र करेंगे। तो इस प्रकार का जो स्टडी होगा वो निगमनात्मक या फिर नॉर्मेटिव अप्रोच के अंतर्गत आएगा। इसमें आदर्श कृषि भू दृश्य को जान के जानकारी प्राप्त हेतु अपनाया जाता है। इसके द्वारा निरीक्षण किया जाता है निश्चित दशाओं के अंतर्गत किस प्रकार की भूदृश्य का विकास होता है। इस उपागम में सब इस उपागम में हम क्या करते हैं, परिकल्पना का निर्माण करते हैं और उस परिकल्पना को प्रूफ करने के लिए हम क्या कर प्रूफ करने के पश्चात विभिन्न प्रकार के सिद्धांत का निर्माण। ध्यान देने योग्य बात यह है कि अनुभव आश्रित जो हमारा मेथड होगा, जो अप्रोच होगा, उसमें हम क्या करते हैं, खुद उपस्थित होकर स्वयं काम में संलग्न होकर अनुभव लेते हैं और उस अनुभव के आधार पर हम मॉडल्स का निर्माण करते हैं। वही हमारे निगमनात्मक या मानविकीय नॉर्मेटिव अप्रोचेस के अंतर्गत हम क्या करते हैं, ऑब्जर्वेशन करते हैं। ऑब्जर्वेशन करने के पश्चात हम एक परिकल्पना का निर्माण करेंगे और परिकल्पना को प्रूफ करने के लिए करने के पश्चात हम क्या करेंगे, विभिन्न थ्योरी तथा सिद्धांत का निर्माण करते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं उपागम और अन्य उपागमों की ओर।
उससे पहले ये देख लेते हैं, वान थ्योन का कृषि अवस्थिति का मॉडल के संबंध में आप सभी लोग जानते हैं, यह निगमनात्मक उपागम पर आधारित था। वही <clears throat> निगमनात्मक उपागम भविष्य के अध्ययन के लिए उपयुक्त होता है, वही दूसरी ओर वर्तमान दशाओं के अध्ययन के लिए आगमनात्मक विधि का प्रयोग किया जाता है। ध्यान देंगे, निगमनात्मक का इस्तेमाल भविष्य के लिए, वही दूसरी ओर आगमनात्मक का इस्तेमाल वर्तमान दशाओं का उल्लेख करने के लिए किया जाता है। अगला दे, आगे देखते हैं, जहां आगमनात्मक उपागम तथ्यों पर आधारित होता है। जैसे कि हम बात कर रहे थे कि आगमनात्मक जो अनुभव आधारित स्टडी होगा हमारा, वो फैक्ट के ऊपर डिपेंड करेगा, फैक्ट्स तथ्यों पर आधारित होगा। वही मानवीय या फिर नॉर्मेटिव जो अप्रोच होगा वो सबसे पहले, जैसे कि हमने हाइपोथेसिस निर्माण करना था, फिर उसे प्रूव करना होगा, तो हाइपोथेसिस निर्माण करने के लिए हम विभिन्न प्रकार की कल्पनाएं करेंगे तथा तर्क के आधार पर हम विभिन्न प्रकार के सिद्धांतों का निर्माण करेंगे। चलिए अब आगे बढ़ते हैं अन्य उपागमों की ओर। <clears throat> कृषि भूगोल के अध्ययन के लिए मुख्य रूप से चार विशिष्ट उपागमों का प्रयोग किया जाता है, जिसमें पहला है वस्तुगत उपागम, दूसरा है प्रादेशिक उपागम, तीसरा है पर्यावरणीय उपागम, चौथा है क्रमबद्ध उपागम। चलिए देखते हैं एक एक करके आखिरकार ये उपागम है क्या। सबसे पहले बात करते हैं वस्तुगत उपागम या फिर commodity approch के बारे में। Commodity approch या फिर वस्तुगत उपागम, यह संकल्पना एक किसी एक वस्तु विशेष की उपज की उपज की आवश्यकता, वितरण, संकेंद्रण, उत्पादन, प्रसंस्करण, विपणन तथा उपभोग का अध्ययन करती है। ध्यान देंगे कि ये वस्तुगत उपागम है, कहीं कहीं ये कहीं कहीं स्थानों पर इसे वस्तु उपागम भी कहते हैं। Commodity approch में किसी कृषि, कृषि उत्पाद हेतु बहुत सारी वस्तुएं हैं, जैसे गेहूं हो गया, गन्ना हो गया, कहवा हो गया, रबड़ हो गया। तो इसके अंतर्गत हम ये करेंगे किसी एक वस्तु, यानी कि मान लेते हैं हमने गेहूं को लिया और इस गेहूं के उपज की आवश्यकताओं, उपज हेतु क्या क्या आवश्यकता है, उसकी वितरण क्या है, संकेंद्रण क्या है, प्रसंस्करण, उत्पादन, तमाम तरह के पहलुओं का अध्ययन करेंगे, लेकिन सिर्फ एक वस्तु का, ठीक है, एक से अधिक वस्तु का उपयोग नहीं कर सकते। इसी वजह से इसे वस्तुगत या फिर commodity approch कहते हैं। कृषि भूगोल में यह उपागम किसी विशेष किसी वस्तु विशेष के स्थानिक विश्लेषण जैसे गन्ना, गेहूँ, कपास की खेती के भूगोल पर ध्यान केंद्रित करती हैं, जैसे कि मैंने कहा था। अगला है कि वस्तुगत उपागम का उद्देश्य कुछ विशिष्ट फसलों पर अधिक कुशल उत्पादन वाले क्षेत्रों की पहचान करना। जाहिर सी बात है, यदि हम किसी एक विशेष को लेकर, किसी एक वस्तु को लेकर, जैसे गेहूँ हो या फिर कपास को लेकर पूरे भारत का स्टडी करते हैं तो हमें पता चल जाएगा कि भाई कि गेहूँ के लिए सबसे उचित स्थान या अधिक उपजाऊ वाला स्थान या सॉरी उत्पादन वाला स्थान कौन सा है, या फिर कपास के लिए सबसे अधिक या उत्पादन वाला स्थान कौन है। किंतु वस्तुगत उपागम किंतु वस्तुगत उपागम कृषि भूगोल को फसलों तथा पशुओं के अध्ययन तक ही ही सीमित कर देता है। इसकी एक ड्रॉबैक है, इसकी नेगेटिव पॉइंट ये है कि वस्तुगत उपागम के अंतर्गत आप सिर्फ फसलों के उत्पादन में जो जो फसल आते हैं उसको पढ़ सकते हैं, या फिर किसी पशुओं के जो जो पशुओं को पाला जाता है सिर्फ उसी का अध्ययन कर सकते हैं। इसके अलावा आप किसी भी तरह के जैसे कि सस्य संयोजन, प्रादेशिक विभिन्नता का अध्ययन नहीं कर सकते हैं। ये बात ध्यान देने योग्य है कि वस्तु देख लेते हैं कि वस्तुगत जो उपागम है वो आखिरकार भारत में आया कैसे। आप जैसे कि पता है आप सभी को कि ब्रिटिश के अंतर्गत हमारा भारतवर्ष कुछ समय तक उनके उनके गवर्नमेंट में काम किया, ठीक है। गवर्नमेंट में काम करने के फलस्वरूप आप सभी को पता है कि इंग्लैंड या फिर ब्रिटिश गवर्नमेंट ने इंडिया के जितने भी संसाधन थे उनका दोहन किया। तो इसी दौरान उन्हें जो उन्हें कपास, चाय, चीनी, कहवा, खासकर चाय और चीनी, चाय की तो बहुत ज़्यादा आवश्यकता थी, चाय की खेती की। तो उन्होंने क्या किया था कि चलो ये जानने के लिए कि किस क्षेत्र पे अधिक उत्पादन होता है, उपज कैसी है, किस क्षेत्र में अधिक उपज हो सकता है, ये जानने के लिए उन्होंने वस्तुगत उपागम का प्रयास किया, जिससे यह भारतवर्ष में आगे चल के प्रचलित हुआ। चलिए आगे बढ़ते हैं हमारे अगले उपागम की ओर। हमारा अगला उपागम है प्रादेशिक उपागम या फिर regional approach. Regional approach अठारहवीं शताब्दी में विकसित प्रदेश की संकल्पना, जो भूगोल की एक आधारभूत संकल्पना रही, में विचार दिया गया कि प्रदेश पृथ्वी के धरातल का एक विशिष्ट भाग या क्षेत्र होता है जिसकी भौतिक सांस्कृतिक विशेषताओं में समानता पाई जाती है, जिसमें अध्ययन इकाई को उचित सूचक के आधार पर विभिन्न प्रदेशों में बांटा जाता है तथा उसका उनके विशेषताओं के आधार पर उसका अध्ययन किया जाता है। कहने का मतलब है कि अठारहवीं शताब्दी में प्रदेश की संकल्पना आई।
उस प्रदेश की संकल्पना के अनुसार प्रदेश कोई भी एक स्थान, प्रदेश का अर्थ है कोई भी एक स्थान जहाँ पे भौतिक या सांस्कृतिक दृष्टि से कुछ विशेषताएँ समानता पाई जाती हो। ठीक है, तो प्रादेशिक अप्रोच के अंतर्गत किसी प्रदेश का अध्ययन किया जाता है। प्रदेश का अध्ययन कैसे किया जाता है? प्रदेश का अध्ययन किया जाता है उसे एक सूचक के आधार पर, उसे एक सूचक के आधार पर इस क्षेत्र को कोई भी सूचक के आधार पर अलग-अलग भागों में हम डिवाइड कर लेंगे। जब अलग-अलग भागों में डिवाइड कर लेंगे उसके फलस्वरूप उन्हीं विशेषताओं के आधार पर अध्ययन किया जाता है और इस प्रकार का जो अध्ययन होगा वो regional approach कहलाता है। प्रमुख विद्वान थे जिन्होंने प्रादेशिक उपागम की ओर फोकस किया। पहले थे बेकर थे, वाल्केनबर्ग थे, हिटल्सी थे, वीवर थे, कोपाक थे तथा कोस्त्रोविकी थे। इन्होंने कृषि भूगोल में प्रादेशिक उपागम पर अधिक बल दिया था। कृषि भूगोलवेत्ता किसी क्षेत्र में कृषि परिघटनाओं को विश्लेषित तथा संश्लेषित कर एक समग्र रूप में प्रस्तुत करता है, इसलिए इसे समाकलन उपागम भी कहते हैं। ध्यान रखेंगे इस regional approch को इंटीग्रेटिंग अप्रोच या फिर समाकलन उपागम भी कहते हैं, क्योंकि कृषि भूगोलवेत्ता या कृषि विद्वान क्या करते हैं, जो भी कृषि के परिघटना होगा उसका विश्लेषण तथा संश्लेषण एक समग्र के रूप में प्रस्तुत करते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। हमारे अगला है पर्यावरणीय उपागम। पर्यावरणीय उपागम, इसे निश्चयवादी उपागम भी कहते हैं। निश्चयवादी उपागम कहने का अर्थ है क्योंकि ये जो पर्यावरणीय उपागम है ये पूर्णतः निश्चयवादी संकल्पना से प्रभावित है। यह विचार पर्यावरण के पर्यावरण मानव के समस्त कार्यों की दिशा को नियंत्रित करता है और निश्चयवादी उपागम कहलाता है। कहने निश्चयवादी उपागम हो के तहत पर्यावरण पृथ्वी के विभिन्न जीव जंतुओं को नियंत्रण करती है। अर्थात निश्चयवादी उपागम में यह कहा गया था कि पर्यावरण ही वो तत्व है जो किसी जीव जंतु किस प्रकार से यहाँ सर्वाइव करेगी उसका निर्णय लेगी। ठीक है, चलिए देखते हैं इसके अंतर्गत और क्या है। इस उपागम के समर्थक मानते हैं कि भौतिक पर्यावरण तथा तत्व निश्चयवादी ढंग से कार्य करते हैं तथा फसलों की खेती कृषकों के सभी निर्णय को नियंत्रित करते हैं। पर्यावरणीय निश्चयवादी यह मानते हैं कि सभी वनस्पति, सभी पौधे तथा मानव सहित पशु तापमान, नमी तथा मौसम एवं भू परिस्थिति की दशाओं की उपज है।
कहने का मतलब है पर्यावरण उपागम के अंतर्गत पर्यावरण को सबसे प्रमुख माना जाता है, सबसे ऊपर रखा जाता है और यह माना जाता है कि वो पर्यावरण ही है जो विभिन्न दशाओं में हो, चाहे जलवायु हो, विभिन्न तापमान हो या मौसम हो, उसके आधार पर किसी भी मानव, पौधे, वनस्पति या फसल को के उपज की दशाओं का निर्माण करता है। साइमंस ने उन्नीस सौ छियासठ साइमंस उन्नीस सौ छियासठ के अनुसार पर्यावरणीय संकल्पना भूमि उपयोग प्रणाली विशेषतः कृषि प्रतिरूपों के विश्लेषण व्याख्या करने में सफल सिद्ध हुआ है। वहीं हैरिस कहते हैं 1961 में इनका मत है कि आदिम कृषि व्यवस्थाएँ प्राकृतिक पर्यावरण की संरचना के अनुरूप है, किंतु उनकी विभिन्नताएँ पशुपालन तथा फसल उत्पादन में प्रयुक्त विधियों के कारण मिलती है। कहने का मतलब सीधी है कि इस उपागम में हम पर्यावरण को सर्वप्रमुख मानेंगे और यह मान के चलेंगे कि पर्यावरण ही पूरे धरातल को पृथ्वी के प्रत्येक जीव या फिर वनस्पति को नियंत्रित करते हैं और इस आधार पर हम अपने अध्ययन को आगे बढ़ाएँगे। आगे बढ़ते हैं। आगे है हमारा क्रमबद्ध उपागम, systematic approach या फिर क्रमबद्ध उपागम। यह उपागम प्रादेशिक उपागम प्रादेशिक उपागम के साथ समायोजन करके अपना कार्य करता है। जैसे कि हमने बात किया था कि प्रादेशिक नियोजन में सॉरी प्रादेशिक उपागम में किसी विशेषता के आधार पर उस अध्ययन क्षेत्र को अलग अलग इकाई में बांटा गया था, फिर उसका स्टडी किया गया था, उसका स्टडी किया गया था। वैसे ही क्रमबद्ध भूगोल में उस छोटे छोटे इकाई को अलग अलग स्तर में बांटा जाता है, फिर उसके बाद अलग अलग एक के बाद एक स्तरों का अध्ययन किया जाता है। क्रमबद्ध उपागम को सामान्य या सार्वभौमिक उपागम भी कहा जाता है। वारेनिस वारेनियस ने भूगोल को सामान्य, क्रमबद्ध तथा विशिष्ट प्रादेशिक वर्गों में विभाजित किया। क्रमबद्ध तथा प्रादेशिक ध्यान में रखेंगे। क्रमबद्ध उपागम विशिष्ट कृषि परिघटनाओं की प्रादेशिक विभिन्नताओं से संबंधित है। कृषि भूगोल का यह उपागम विशिष्ट कृषि परिघटनाओं पर ध्यान केंद्रित करता है तथा जिन अध्ययन प्रादेशिक भिन्नता के वितरण के रूप में किया जाता है। जैसे कि मैं बोल रहा था कि systematic approach में क्या करते हैं, हम एक क्रम निर्धारित करते हैं कि सबसे पहले हम वहाँ के भौगोलिक स्वरूप का अध्ययन करेंगे, फिर वहाँ के जलवायु का अध्ययन करेंगे, तत्पश्चात वहाँ के मिट्टी संबंधी, इस प्रकार हम क्या करेंगे, अलग-अलग स्तर बना लेंगे और systematically one by one follow करते हुए हम अध्ययन क्षेत्र को या फिर प्रदेश को स्टडी करते हुए चलेंगे। ऐसे अध्ययनों में कार्य क्षेत्र को गणितीय मॉडल के अनुप्रयोग द्वारा विस्तृत किया जाता है, जो भूगोलवेत्ताओं को किसी निश्चित तथा शुद्ध निष्कर्ष पहुंचाने में समर्थ बनाती है। किंतु कृषि भूगोल में क्रमबद्ध तथा प्रादेशिक विभाग परस्पर विरोधी नहीं जबकि अतिपूरक है। जैसे कि मैंने कहा था कि सबसे पहले क्या करेंगे, हम अध्ययन क्षेत्र को अलग-अलग कृषि प्रदेशों में विभक्त करेंगे किसी विशेषता के आधार पर, फिर उसको अलग-अलग स्तर में, जैसे सबसे पहले हमने वहाँ के भौगोलिक धरातलीय विशेषता को पढ़ लिया, फिर जलवायु को, फिर मौसम संबंधी दशाओं, इस प्रकार हम स्टेप बाय स्टेप प्रदेश के आधार पर अध्ययन करते हुए चलेंगे। और इस प्रकार का जो स्टडी होगा या फिर अध्ययन होगा वो systematic approach या फिर क्रमबद्ध उपागम के अंतर्गत आता है। इसी के साथ ही कृषि भूगोल के अंतर्गत मुख्य चार तरह के जो उपागम थे वो ख़त्म हो जाते हैं। और आने वाले समय में मैं इस प्रकार की वीडियो बनाता रहूँगा, तो आप लोग बने रहिएगा साथ मेरे चैनल में। धन्यवाद। Thank you very much for watching.